कुट्ता कपड़े से टच हो गया जग कपड़ा नापाक हो जाएगा और आपके ओप्शिन ये रहें A. नापाक हो जाएगा B. कपड़ा दोना पड़ेगा C. कपड़ा फेकना पड़ेगा D. कपड़ा पाक रहेगा और आपका वक्त शुरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब पताया चाए सही जबाबे D. कपड़ा पाक रहेगा दूध पीते बच्चे का पेशाप कैसा है और आपके ओप्शिन ये रहे A. पाक है B. मकरू है C. नापाक है D. पता नहीं और आपका वक्त शुरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब पताया चाए सही जबाबे C. नापाक है एक हजार शहीदों का सबाब किस औरत को मिलता है और आपके ओप्शन ये रहे A. प्रेगनेंट औरत को B. सबर करने वाली औरत को C. शहर से अच्छा सलूक करने वाली औरत को D. सास की खिद्मत करने वाली औरत को और आपका वक्त शुरू होता है अब कम्पिटो जी सही जबाब बताया चाए सही जबाब C. शहर से अच्छा सलूक करने वाली औरत को नभी करीम हुदूर सलूल अच्छा अच्छा सलूक करती हो ऐसी औरतों को एक हजार शहीतों का सबाब मिलता है जन्नत में मुसल्मान के सीने में कुरान का कितना हिस्सा बाकी रहेगा और आपके आप्शन ये रहे A. दो सूर्टे बाकी रहेंगी B. आदा कुरान रहेगा C. पूरा कुरान रहेगा D. मालुम नहीं और आपका वक्त शिरू होता है अब कम्पिटर जी सही जबाब बताया चाए सही जबाब है A. दो सूर्टे बाकी रहेंगी जीन्स पहन कर नमाज पढ़ना कैसा है और आपके आप्शन ये रहे A. मना है B. हराम है C. नमाज नहीं होगी D. गुना है और आपका वक्त शिरू होता है अब कम्पिटर जी सही जबाब बताया चाए सही जबाब A. मना है जीन्स की पहन में रुमाली नहीं होती है इसलिए जीन्स में नमाज पढ़ना सही नहीं है हाँ अगर आप कहीं मजबूरी में हो तो नमाज हो जाएगी जान पूछकर जीन्स पहन कर नमाज अदा की गई हो तो ऐसा करना बेतर नहीं है कोशिश करें कुर्टा पैजामा या इसलामिक लिवास में ही नमाज को अदा करें पिलेट से हाथ काट कर लड़की का नाम लिखना कैसा है और आपके आप्शन ये रहे A. गुना है B. चाइस है C. सबाब है D. चाइस नहीं है और आपका वक्त शिरू होता है अब कंपिड़ जी सही जबाब बताया चाए सही जबाबे D. चाइस नहीं है शोहर नीचे बीबी उपर हम विस्त्री कर सकते हैं और आपके आप्शन ये रहे A. हराम है B. गुना है C. मक्रू है D. चाइस है और आपका वक्त शिरू होता है अब कंपिड़ जी सही जबाब बताया चाए सही जबाबे D. चाइस है पिल्ली रास्ता काड़ जाए तो क्या होगा और आपके आप्शन ये रहे A. कोई हास्ता होता है B. काम बिगर जाता है C. गरीबी आती है D. कुछ नहीं होता है और आपका वक्त शिरू होता है अब कंपिड़ जी सही जबाब बताया चाए सही जबाबे D. कुछ नहीं होता है ये अववा है इस पर यकीन ना करें ये दुनिया भी बात बनाई वी है किसी हदीथ और कुरान से थाबित नहीं है जहां आप जा रहे हैं वहां आप जाओ कुछ भी नहीं होगा कौन से नबी ने शादी नहीं की थी और आपकी उप्षिन ये रहे A. हज़द नुओ अलिएसलाम ने B. हज़द मुसे अलिएसलाम ने C. हज़द इसा अलिएसलाम ने D. हज़द सुलेमान अलिएसलाम ने और आपका वगत शिरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब बताया जाए सही जबाब सी हदरत ईसा अलिए स्लाम ने सबसे ज़ादा इल्म दुनिया में किस के पास है और आपके आप्शन ये रहे A. हदरत अली रदियाला ताला नो को B. हदरत मुसा अलिए स्लाम को C. हदरत अलिए स्लाम को D. हदरत आदम अलिए स्लाम को और आपका वक्त शुरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब बताया जाए सही जबाब सी हदरत अलिए स्लाम को इनसान ने मुर्दों को तफन करना किस से सीका A. फरिष्टों से B. खुद से C. शेर से D. कोवे से और आपका वक्त शुरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब बताया जाए सही जबाब है D. कोवे से जन्नत में आत्मियों की लंबाई कितनी होगी आपके आप्शन ये रहे A. पचास हाथ B. साथ हाथ C. छेटर मीटर D. सौ मीटर और आपका वक्त शुरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब बताया जाए सही जबाब है B. साथ हाथ ख्वाब में सितारे देखने का क्या मतलब होता है और आपके आप्शन ये रहे A. तुश्मन से खत्रा B. किसी की मौत C. दिली मुराद पूरी होगी D. नुक्सान होगा और आपका वक्त शिरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब बताया जाए सही जबाबे C. दिली मुराद पूरी होगी बुजू में एक हाथ से मूध होना कैसा है और आपके आप्शन ये रहे A. मना है B. मकरू है C. सबाब है D. सही है और आपका वक्त शिरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब बताया जाए सही जबाबे B. मकरू है मिया बीबी का हम बिस्त्री के वक्त बात करना कैसा है और आपके आप्शन ये रहे A. गुना है B. सही है C. हराम है D. मना है और आपका वक्त शिरू होता है अब कम्पिडर जी सही जबाब बताया जाए सही जबाब में D. मना है अब आपके कॉमेंट करने का वक्त आ चुका है जो सबाल अब हम आपके पूछेंगे उस सबाल का जबाब आपको कॉमेंट करना है काबा शरीप कहा है और आपके आप्शन ये रहे और आपको इस सबाल का सही जबाब कॉमेंट करना है तेखते हैं कितने भाई बेंट जानते हैं कि काबा शरीप कहां पर है तो कॉमेंट के जल्दी बताइए साथ पचकर 58 मिनट पर कौन बने का चन्नती एपिसोड देखने के लिए वद्दीफा पावर चनल पर जरूर आया करें अगर आप चाहतें कि आपके दोस्त भाई बेंट रिश्दारों को इसलाम की नौलेज हासल हो तो उन लोगों तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें लाइक करके और हमने आपके सामने कुछ वीडियो लगाए इन वीडियो को आप पूरा पिले करकर जरूर देखिए आपको सारे एपिसोड इसली पिले लिस्ट में मिल जाएंगे आपके सामने जो रौन रौन में वद्दीफा पावर लिक कर आ रहा है इस पर किलिक करकर चैनल को जरूर सब्क्राइब करें चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो को साथ जब तक के लिए लिए आफिस